नमस्कार दोस्तों, अगर आपको कोई WhatsApp पर इस तरह का मैसेज करता है तो आपको कैसा लगेगा? मस्त। अगर मस्त लगेगा तो नीचे कमेंट में लिखिएगा मस्त। और ज़रा सोचिए, अगर आप इस मैसेज को किसी और को भेजते हैं तो उसको कितना अच्छा लगेगा, कितनी खुशी होगी कि आपने उसके लिए ऐसा मैसेज बनाया है, इस तरह का मैसेज आपने बना करके भेजा है, उसको बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप इस तरह का मैसेज बना करके किस तरह से WhatsApp पर अपने दोस्तों को भेज सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है और इसका खास बात यह है कि आप इस मैसेज को उसके नाम से बना सकते हैं। Hi, hello, good morning, good evening, good night, किसी भी नाम से कुछ भी लिख करके बना सकते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, नीचे कमेंट में आपको लिखना है WhatsApp, बस आपको WhatsApp लिख करके कमेंट कर देना है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अब दोस्तों, अगर आपको कोई इस तरह का WhatsApp message करता है तो आपको कितना अच्छा लगेगा। ये आप देख रहे हैं welcome लिखा हुआ है, कितना प्यारा लग रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हाय लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है बेबी, कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जे ए एन यू जानू, कितना प्यारा लग रहा है। अगर आप इस तरह का मैसेज लिख करके किसी को भेजते हैं तो बंदा बिल्कुल खुश हो जाएगा, या फिर अगर वो लड़की होगी तो बिल्कुल खुश हो जाएगी, क्योंकि आपने उसके लिए एक स्पेशल मैसेज बनाया है और आपने उसको भेजा है। तो बहुत ही अमेजिंग यहाँ पर मैसेज देखने में लगता है, जो कि उस लड़की को या लड़के को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो अगर आप भी इस तरह का मैसेज बना करके अपने दोस्तों को भेजना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देखते रहिएगा। सबसे पहले तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे लाल कलर में लिखा होगा सब्सक्राइब, उस पर क्लिक करके, और आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, नीचे कमेंट में लिख दीजिएगा WhatsApp, बस आपको WhatsApp लिख करके कमेंट कर देना है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में जा करके यहाँ पर आपको सर्च करना होगा इमोजी लेटर मेकर। अब आपके सामने यह एप्लीकेशन आ जाएगा। इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखिए, आप जिस नाम से मैसेज बनाना चाहते हैं बस आपको एंटर कर देना है। जैसे देखिए, मैं बनाना चाहता हूँ रवि। यहाँ पर आप कैपिटल लेटर में भी बना सकते हैं, स्मॉल लेटर में भी बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं R A V I automatic बन गया, मैंने कुछ नहीं किया, यहाँ पर सिर्फ नाम एंटर किया। अगर मैं मैसेज बनाना चाहता हूँ बेबी, बी ए बी वाई, तो आप देख सकते हैं मेरा मैसेज बन चुका है। इस मैसेज को WhatsApp पर भेजने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ प्लस के आइकन पर आपको क्लिक करना है।
प्लस के आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक शेयर का आइकन मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जाना है टेक्स्ट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन मिलेगा टेक्स्ट का, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको उस मैसेज को सेंड कर देना है। तो आप देख सकते हैं वो मैसेज सेंड हो चुका है, कितना प्यारा लग रहा है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है बेबी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पर शेयर कीजिएगा। इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, bye bye, take care.